सो हे गाइस कैसे हो आप सब? तो आज हम पढ़ने वाले लेटर टू गॉड जो कि हमारा चैप्टर है इंग्लिश का first is written by J L Fuentes तो जो J L G L Fuentes थे, उन्होंने उनके द्वारा ये चैप्टर लिखा गया है लेटर टू गॉड तो इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है, सारा कुछ हम डिटेल में समझने वाले पहले हम इसके कैरेक्टर को देखते हैं। So this is first chapter of your क्या है? दिस इज़ ये फ़र्स्ट चैप्टर है जो कि आप इंग्लिश के टेक्स्ट बुक का है द फ़र्स्ट फ़्लाइट तो चलो चलते विद द चैप्टर तो चैप्टर में आपको पहले रीड करने से पहले क्या बताएगा ये आपको बताना होगा। तो जैसे फेथ कैन मूव माउंटेन्स तो ऐसा आपको पता होगा कि कहा जाता है, अगर आपको किस चीज़ में विश्वास हो तो पर्वत भी हिल सकता है, ऐसा कहते हैं। यानी कि ऐसे कुछ मिथ्स है या कुछ सारी जो यानी कि फेथ के बारे में कुछ बताया गया है तो, तो किस चीज़ में हमें फेथ होना चाहिए? But what should we put our faith in this is a question this story delicately poses तो इस स्टोरी में हमें क्या क्वेश्चन पूछा गया है? तो the question in this story is that in what thing we should put our faith so in what should we put our faith in? So this is a question that deal with the chapter a letter to God. So Lencho is a farmer. तो इस स्टोरी में जो main character the main character in the story is a Lencho who is a farmer. What Lencho is a farmer who writes a letter to God when his crops are ruined. यानी कि ये जो लेटर लेंचो होता है, जो कि एक फार्मर होता है, वो अपना गॉड को लेटर लिखता है, क्योंकि he has many faith in God therefore he write a letter to God क्योंकि उसके क्रॉप जो होते हैं वो रून्ड हो गए, इसका मतलब वो ख़राब हो गए होते हैं, इसी की वजह से वो गॉड को लेटर लिखता है। Asking for a human hundred pesos तो किस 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 बारे में लेटर लिखता है? So he writes a letter in the terms of asking for hundred pesos क्योंकि उसे पिसोस या आपको पिसोस बता दूँ it is a currency of Latin America तो ये लैटिन अमेरिका की करेंसी होती है पिसोस तो उसको हंड्रेड पिसोस चाहिए। जैसे कि हमारे यहाँ रुपीज़ होता है, वैसे ही पिसोस होता है, इसी की वजह या हंड्रेड पिसोस वो माँगता है। Does Lencho's letter reach the God क्या लेंचो का लेटर गॉड को पहुँचा है? या गॉड ने उसे मनी भेजा है? ये सारी चीज़ें का जो क्वेश्चन है we will continue in this chapter तो फ़र्स्ट एक्टिविटी आपको दिया गया है तो मैं एक्टिविटी आपको डायरेक्ट बता देता हूँ क्या है। तो आपको क्या करना है? मनी ऑर्डर अगर आपने कभी नहीं भेजा तो आपको पोस्ट ऑफ़िस में जाना है। यहाँ पे मनी ऑर्डर का एक काउंटर होता है, वहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको एक मनी ऑर्डर बाय करना है। जैसे फिफ्टी पैसे पहले लगता था, अब कितना है? I don't know तो आपको वहाँ पे सारे ब्लॉक्स भरने, यानी कि जो सारी चीज़ें फिल करनी होती है फॉर्म में, वो भरनी है। और इसके बाद जो काउंटर क्लर्क होता है, वहाँ पे जो क्लर्क बैठा होगा, उसे वो मनी आपको देना है, जितना आपको सेंड करना है। और इसके बाद जो आपको यमो एक्नॉलेजमेंट काउंटर फॉइल ऐसा लेना है, यानी कि अगर आपको प्रूफ होना चाहिए ना, आपको कुछ आपने मनी ऑर्डर भेजा है, इसी को वजह से आपको ये लेना है। तो this is a form of money order, यानी कि मनी ऑर्डर का फॉर्म होता है। तो इसमें आपको कितने पैसे मिलने या सा, सारा कुछ आप रीड सकते हैं। It is not, it is general knowledge for you if want to send some money order. इसके बाद आगे हम देखेंगे कि चैप्टर की तरफ चलेंगे। So let's go toward the chapter. तो this chapter is a letter to God. तो इस चैप्टर में क्या बताया गया है, द हाउस, यानी कि जो house, the only one in the entire valley sat on the crest of low hill, यानी कि जो माउंट एक हाउस था जो कि माउंटेन्स थे ना, जो हिल्स थे उनके टॉप पे रहता था। क्या एक टॉप पे हाउस था, उसे ही वो लेंचो का ही हाउस था। From this height one could see the river and field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a god good harvest. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जब भी आप उस टॉप बिल्डिंग या टॉप हाउस पे रहेंगे तो वहाँ से आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी एक रिवर देखेंगे तो आप, तो वहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन दिया गया है कि वहाँ पे कैसा कैसी चीज़ें है। तो यहाँ पे एक माउंटेन है, उस माउंटेन पे एक हाउस है, वहाँ से आप सारा कुछ देख सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारी नदियाँ बह रही है, यानी कि river you can see and ripe corns, जो कॉर्न्स होते हैं, जो कॉर्न्स के फील्ड होते हैं वो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे तो आपको इससे समझ में आ गया है। तो लेंचो किसकी खेती करता था, he is doing a farm of crops, क्या corn. The only thing the earth needed was a downpour और एटलीस्ट अ शावर और डाउनपोर। तो ये होते हैं उसको बारिश की सिर्फ आशा थी, अगर उसने अब सब पे सो कर लिया तो the thing that is needed that is only a shower और डाउनपोर, यानी कि थोड़ी सी बरसात चाहिए थी। Throughout the Lencho, throughout the morning Lencho who knew his field intimately had done nothing else but see the sky towards the north east. तो ऐसा होने के बाद लेंचो क्या करता है, लेंचो आसमान की तरफ देखता है। वो किस होप में आसमान की तरफ देखता है कि उसे लगता है बारिश होने वाली है। तो वो अपनी उमन यानी कि जो उसकी पत्नी या घर में जो स्त्री होती है उसे कहता है कि now we are really go going to get some water. तो वो कहता है अब, अब हमें थोड़ी सी बरसात मिलेगी। तो वुमन कहती है जो कि सफ़र बना रहे होते, woman who was preparing supper replied yes God willing. तो वो कहती है अगर भगवान की इच्छा होगी तो बारिश भी होगी। इसके बाद द ओल्डर बॉय, तो इसका, इसके लेंचो के भी बहुत सारे बच्चे थे जो कि कुछ बड़े बच्चे थे जो कि फार्म में वर्क कर रहे थे। The older boys were working the farm while the smaller ones were playing near the house until the woman called them all come for dinner. तो जो छोटे बच्चे थे वो खेल रहे थे, तो कब तक खेल रहे थे, तब तक जबकि उन, उनकी माँ ने या जो वुमन थी उन, उसने उनको नहीं बुलाया कि चलो डिनर करने के लिए चलो, तब तक वो वहाँ पे खेल रहे थे। तो ये it's a very simple chapter जो कि आपकी ज़्यादा टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं, सिर्फ आपको इस चैप्टर का मॉरल समझ में आना। It was during a meal that just as, तो जब वो खाना खा रहे थे तब क्या हुआ, जैसे कि लेंचो ने प्रेडिक्ट किया था कि बारिश होने वाली है, Lencho had predicted big drops of rain began to fall. तो जैसे लेंचो ने बताया था कि अब बारिश होने वाली है ऐसा लगता है, तो वैसे ही उनकी प्रिडिक्शन के द्वारा ही बारिश हो गई। In the north east huge mountains of cloud could be seen approaching. तो जो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन होता है, जैसे आपको पता होगा डायरेक्शन होते हैं, इसमें एट डायरेक्शन आपने जब आप बड़े होंगे तो एट पढ़ेंगे, तो वहाँ पे नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट होता है और नॉर्थ ईस्ट नॉर्थ वेस्ट ऐसे बहुत सारे डायरेक्शन फोर डायरेक्शन होते हैं। तो इसमें नॉर्थ साउथ से बहुत सारे बड़े बड़े क्लाउड्स आ रहे थे, इसका मतलब बादल अब छा रहे थे। और जो एयर थी द एयर वाज फ्रेश. तो यहाँ पे इसका वहाँ पे जो नेचर हुआ था वो बताया गया था, the clouds were approaching, the air was fresh and sweet, the man went out not other reason than to have a pleasure of feeling the rain on his body. तो आदमी बाहर चला गया, लेंचो बाहर चला गया। क्यों चला गया? क्योंकि ही वांट टू, वो बाहर इसलिए गया क्योंकि उसको एक्सपीरियंस करना था कि बारिश के समय जो खुशी मिलती है आपको, अगर आप छोटे बच्चे हैं तो आपको पता ही होगा कि बारिश के समय कैसे खुशी मिलती है। So it is, I think it is a very common thing that you know. तो यहाँ पे when he return he exclaim they are rain drops falling from the sky. तो जब वो रिटर्न होता है तो वो कहता है this are not the rain drops, यानी कि ये बारिश की बूंदें नहीं है जो कि स्काई से गिर रही, दे आर न्यू कॉइन्स। तो ऐसा क्यों कहा है उसने? क्योंकि उसे ऐसा लगता है अगर बारिश गिरेगी तो उससे क्या होगा, उसकी फसल जो है उस फसल को उसको उसकी फसल जो है वो बढ़ेगी, तो फसल बढ़ेगी तो उसको क्या मिलेगा, पैसे मिले। तो वो जो रेन ड्रॉप्स है उसे ही प्रिडिक्ट कर, कर रहा है। क्या कर रहा है वो, उसे ही प्रिडिक्ट कर रहा है ऐसे कि पैसे। तो वो जो छोटे रेन ड्रॉप्स है इसे कहता है टू के कॉइन से, और जो बड़े रेन ड्रॉप्स है इसे कहता है फाइव के कॉइन से। तो ये इसे ऐसा प्रिडिक्शन होता है उसका। तो यहाँ पे, uh, from the sky they are all new coins, the big drops are 10 pieces and the little ones are 5। तो 10 और 5 के, तो यहाँ पे जो छोटे ड्रॉप्स है दे आर 5, तो थोड़ी सी पहले गलती हो गई, और जो बड़े ड्रॉप है दे आर ऑफ 10। तो ये ऐसा कहता है। With the satisfied expression he regarded the field of ripe corn with his fur decked in a curtain of rain, but suddenly strong. तो जब जैसा यह माहौल हो रहा था उसमें भी क्या हुआ, उसमें भी एक सडन चेंज हुआ। क्या हुआ? Suddenly a strong wind began to blow and along with the rain very large hailstone. तो यहाँ क्या हुआ, एक स्ट्रांग विंड आने लगी और उसके साथ बहुत सारे हेल स्टोन जो कि बर्फ़ होती है वो गिरने लगे। और जो सिल्वर, उसे लगा कि अब ये सिल्वर कॉइन्स गिर रहे हैं। क्या हुआ, पहले लगा था कि गोल्ड कॉइन गिर रहे, अब लगता है ये सिल्वर कॉइन्स गिर रहे हैं। पर ये जो थी बहुत ही बैड था।
It is really getting bad now exclaimed the man I hope it passes quickly उसे लगता है अगर बर्फ़ गिर रही तो बहुत सारा नुकसान होगा, इसलिए वो कहता है कि जल्दी पास हो जाए, ऐसा मुझे लगेगा। पर ये पास नहीं होता जल्दी, एक आवर के लिए, यानी hour it's for an hour the hail rained on the house the garden the hill side the cornfield on the whole valley तो जो होल वैली थी, जो गार्डन था हिल साइड था, जो कॉर्नफील्ड थी, उस सारी चीज़ें पे वो हाउस पे थी, उस सारे चीज़ें पे बर्फ़ गिर रहा था और इसी की वजह से उसे बहुत नुकसान हुआ। जो पूरा कॉर्न का फील्ड था, जैसे कि आप इसे पिक्चर में देख सकते हैं, जो पूरा कॉर्न का फील्ड था वो बर्फ़ से ढका हुआ है, जैसे कि लग रहा है मानो पूरा जो फील्ड है वो सॉल्ट नमक से ढका हुआ है। Not a leaf remain on the tree the corn was total destroy तो पूरा जो फील्ड था उसमें एक भी कॉर्न, जो कॉर्न होता है, जैसे कि आपको पता है वो जो कॉर्न होता है उस पर एक पत्ता भी नहीं रहा, पूरे सारे पत्ते झड़ गए उसी की वजह से। और द फ्लावर गॉन, जो सारे फ्लावर आए थे जो प्लांट्स के, वो सारे उसके चले गए, यानी कि पूरा का पूरा क्रॉप डिस्ट्रॉय होगा हो गया। Lencho's soul was filled with sadness तो अब इसका होगा तो उसको सैड तो नेस आनी ही है। When the storm had passed he stood in the middle of the field sad to his. जैसे कि आप अगर कोई पिक्चर देखते हैं इसमें ऐसा सीन हुआ तो आप को देख सकते हैं कि बीच में खड़ा होता है वो आदमी बहुत बुरी तरह से, प्लेज ऑफ लोकस्ट, तो ऐसे ही सीन हुआ था। और वो कहते हैं, वो अपने सन से कहते हैं, यानी कि जो उसके लड़के होते हैं उससे कहता है अ प्लेग ऑफ लोकस्ट उड। तो लोकस्ट क्या होते हैं? लोकस्ट एक प्रकार के इंसेक्ट्स होते हैं। तो यहाँ पे insects which fly in the big swarms, यानी कि ग्रुप्स में फ्लाई करते हैं और डिस्ट्रॉय करते हैं। Plague of locust have left more than this. तो वो कहता है अगर लोकस्ट का प्लेग होता है, यानी कि लोकस्ट का ग्रुप होता, तो उससे इससे ज़्यादा छोड़ता जितना कि इस हेल स्टॉर्म ने डिस्ट्रॉय किया। तो जो हेल स्टॉर्म गिरती थी उसने सारा कुछ डिस्ट्रॉय डिस्ट्रॉय कर दिया। पर वो कहता है जो लोकस्ट हो गए, यानी कि ये जो इंसेक्ट्स होते वो भी इससे ज़्यादा छोड़ते होंगे। तो आप कह सकते हैं, मैं आपको बताना चाहूँगा वो क्या कहता है, लोकस्ट से ज़्यादा तो हेल स्टॉर्म ने यहाँ पे डिस्ट्रॉय किया है। The year when we have no corn, तो इससे वो कहता है इस साल हमें कुछ कॉर्न नहीं मिलने वाला। That's night was a sorrowful one, all our work for nothing. तो वो कहता है वो जो नाइट थी उसके लिए बहुत ही दुखद भरी रही, और वो कहता है जो हमने सब कुछ वर्क किया था वो कुछ भी नहीं रहा हमारा। There were no one who can help us, we all go hungry. तो उसे लगता है कि आज इस साल हम हंग्री मरने वाले, यानी कि क्या करेंगे, हंगर की वजह से ही चले जाएंगे। तो ओरल कॉम्प्रिहेंशन चेक्स हम मैं किसी अगले वीडियो में बना दूंगा।
But in the heart of all who lived in that solitary house in the middle of the valley there was a single hope. तो उसे सिर्फ एक ही होप थी, यानी कि उसे सिर्फ एक ही आशा थी कि अब सिर्फ हमें गॉड ही मदद कर सकता है, तो भगवान ही हमें मदद कर सकता है। तो हर किसी को ऐसे लगता है कि अब हमारे से भगवान ही मदद कर सकता है, पर जो गॉड लेंचो था उसे गॉड में ज़्यादा ही फेथ था। Don't be upset even though this seems like the total loss, remember no one dies of hunger. तो वो खुद को ही कहता है, इसके बाद वो कहता है कि अपसेट मत हो, कोई भी भूखा नहीं मरता। क्या कहता है? कोई भी भूखा नहीं मरता, क्योंकि कोई भी हंगर की वजह से डाई नहीं करता। All through the night Lencho thought only of his own hope. तो पूरी रा, रात भर वो सिर्फ अपने होप के बारे में सोच रहा, यानी कि वो सिर्फ इसके बारे में सोच रहा था कि अब मुझे सिर्फ भगवान ही मदद कर सकते। Whose eyes as had been instructed see everything that what is deep in one's conscience conscience. Lencho was an ox of man working like an animal in the fields, but still he knew how to write. तो यहाँ पे बताया गया है कि यानी कि लेंचो अगर कुछ भी गधे की तरह काम कर रहा था फिर भी उसे लिखना आता था। तो उसने क्या किया, उस Sunday at the day break he began to carry to town and place in the mail. तो उसने क्या किया, जब जब जैसे ही दिन की शुरुआत हुई उसने क्या किया, उस इसके अगले संडे ही जैसे कि दिन की शुरुआत हुई उसने एक लेटर लिया, उस पर लिखा लेटर टू गॉड, और उस लेटर टू गॉड में क्या लिखा, तो लेटर लिखता है गॉड, तो वो लिखता है लेटर में क्या लिखता है God, he wrote if don't help me my family and I will go hungry this year. वो कहता है कि अगर आपने मुझे हेल्प नहीं किया तो इस साल हम भूखे ही मर जाएंगे। The need a hundred pesos in order to sow my field again. तो वो पैसे मांगता है, कितना मांगता है, he need hundred pesos currency currency of Latin American countries. तो हंड्रेड पीसोस मांगता है, जो कि किस किसके लिए, क्योंकि अपना जो फील्ड है उसे फिर से सो कर सके और जब तक हमारे नए क्रॉप्स नहीं आते तब तक जीने के लिए, जो कि बिकॉज ऑफ हेलस्टॉर्म जो सारी चीज़ें हो वो उसमें लेटर में लिखता है। तो जो लेटर का इनवलप होता है जिसके लिए हमें भेजना होता है उस पर लिखना होता है, तो वो लिखता है to God on the envelope and put the letter inside the inside and still trouble went to town. तो फिर वो लेटर मेल बॉक्स में लिखता है और फिर वापस घर चला जाता है। At the post office he place stamp, और पोस्ट ऑफिस में वो क्या करता है, पहले स्टैम्प लगाता है उस पर और मेल बॉक्स में उसे रख देता है। One of the employees who was the postman, जो कि पोस्टमैन होता है वो क्या करता है, जो पोस्ट ऑफिस पोस्ट ऑफिस में मेल बॉक्स होता है उस मेल बॉक्स से वो लेटर ले, ले जाने के लिए पोस्टमैन आता है और जो लेटर पे लिखा होता है लेटर टू गॉड, तो टू गॉड पे जब लिखा होता है तो पोस्टमैन क्या करता है, बहुत हंसता है।
तो postman went to his boss तो लाफिंग बहुत हंसता है और वो अपने बॉस के साथ तो इस लेटर का क्या करे ऐसे पूछने के लिए बॉस के पास चला जाता है। तो पोस्ट मास्टर जो कि बॉस था उसका फैट एमिएबल यानी कि फ्रेंडली एंड प्लीजेंट जो आदमी था, यानी कि इसे फेलो कहा जाए, fellow is an funny person उसे ऐसा कहा जाता है। Fat and funny person also broke, वो भी हंसना शुरू करते हैं ऐसे लेटर लिख के। पर सडनली वो उसकी जो हँसी थी वो सीरियसनेस में टर्न हो जाती है, क्योंकि वो उसे लगता है कि वो कहता है what faith, I wish I had faith, I had such faith. तो वो कहता है कितना ज़्यादा इसको इस चीज़ में विश्वास है भगवान पे, तो इसीलिए वो कहता है अगर काश विश्वास है मेरा होता। तो वो कहता है so in order not to shake the writer's faith in the God, तो वो कहता है जो जिसने ये लेटर लिखा है उसका फेथ गॉड से नहीं हटना चाहिए। इसी की वजह से वो क्या करता है, वो एक प्लान करता है। So answer is needed something more than a good will ink and paper. तो उसे लगता है जब वो लेटर पढ़ता है तो उसे लगेगा कि इसे कुछ लेटर गॉड से सिर्फ कुछ लेटर चाहिए होगा वापस, या गॉड से सिर्फ रिप्लाई चाहिए होगा। तो पर उसे चाहिए होते हंड्रेड पीसोस। तो वो सारे अपने जो एम्प्लॉयज़ होते उनसे उनकी सैलरी का थोड़ा सा पार्ट माँगता है और अपनी ही सैलरी का थोड़ा सा पार्ट वो दे देखता है। और वो क्या करता है, वो सारे फॉर एक्ट एंड चैरिटी, जैसे कि एक चैरिटी जमा कर रहे हैं वैसे ही सारे लोग दे देते हैं उसे। और वो हंड्रेड पीसेस नहीं कर नहीं जमा कर पाता, सिर्फ वो सेवेंटी पीसेस यानी कि सेवेंटी पीसेस ही सिर्फ जमा कर पाता है। और वो क्या करता है उसमें आखिर में लिखता है फ्रॉम गॉड, यानी कि जिसने ऐसा लगता है लेंचो को ऐसा लगेगा कि भगवान ने भेज। तो इसके अगले संडे क्या होता है, लेंचो फिर जो उसका यूजुअल टाइम होता है उससे थोड़ी देर पहले आता है और वो जो पोस्ट ऑफिस होता है और पूछता है हम मेरे लिए कोई लेटर है क्या। तो उसे लगता है पोस्ट मास्टर होता है जिसने लेटर में गॉड का सिग्निफिकेशन लिखा था वो ही उसे लेटर देगा। Lencho showed not a slight slightest surprise on the seeing the money. तो जो लेंचो मनी देखता है तो उसे जरा सा भी आश्चर्य नहीं होता कि भगवान ने मुझे पैसे भेजे, पर वो इसका क्योंकि उससे उसके कॉन्फिडेंस पे भरोसा था कि भगवान मुझे मेरी मदद करेंगे। पर वो फिर एंग्री होता है, उसके फिर गुस्सा आता है। तो क्यों आता है, जब वो मनी काउंट करता है तो जब उसने ऐसा लगता है कि भगवान तो कोई मिस्टेक नहीं कर सकते, तो उसे क्या लगता है, फिर वो विंडो के पास जाता है, फिर से पेपर और इंक लेता है और पब्लिक जो टेबल होता है राइटिंग का, ये जो पब्लिक राइटिंग टेबल होता है उस पर बैठ के फिर से वो लिखना शुरू करता है। तो इस बार क्या लिखता है वो, तो इस बार जो पैसे पैसे काउंट करने के बाद वो लिखता है it God of the money that I ask only seventy pieces reach me. तो वो कहता है जो मैंने आपके आपसे हंड्रेड पीसेस मांगे थे उसमें सिर्फ सेवेंटी पीसेस मुझसे मेरे तक पहुँचे हैं। तो अगली बार आप क्या करना, जो थर्टी पीसोस है वो मुझे भेजना, पर don't send it through mail, यानी कि मुझे मेल से मत भेजना, क्योंकि जो पोस्ट ऑफिस के जो एम्प्लॉयज़ है वो कॉक्स है, बंच ऑफ कॉक्स है, या वो उसे कहता है कि वो बहुत ही पैसे मेरे उन्होंने ले लिए हैं, और आखिर में लिखता है लेंचो। तो ऐसा इसमें क्या हुआ है, जिसने मदद की उसके ही कोई वैल्यू नहीं रही, ऐसा इस चैप्टर में बताने की कोशिश की। तो बहुत ही so it is very simple chapter. इस चैप्टर में क्या बताया गया है, इस चैप्टर में सिर्फ इतना बताया गया कि फार्मर होता है उसकी क्रॉप डिस्ट्रॉय होती है, तो ये सारी चीज़ें आपको सिर्फ ओवरव्यू बताया गया। फिर से इस चैप्टर में क्या बताया गया है, उस चैप्टर में क्या होता है, जो लेंचो होता है वो फार्मर होता है, उस फार्मर की जो क्रॉप डिस्ट्रॉय होता है और फिर वो गॉड को लेटर लिखता है, और एम्प्लॉय जो होते हैं पोस्ट ऑफिस के, वो लगता है गॉड की बहुत, यानी कि इसको बहुत ही फेथ है गॉड में, इसी की वजह से वो क्या करते एम्प्लॉयज़ उसे पैसे देते, पर वो ज़्यादा पैसे नहीं दे पाते, थोड़े से कम पैसे देते। इसी की वजह से क्या होता है, कम पैसे देने की वजह से वो लेंचो जब पैसे लेता है तो उसे लगता है कि इन लोगों ने ही पैसे मेरे निकाल लिए, भगवान ने मुझे भेजे, पर जिसने भेजे उसका ही नहीं कुछ वैल्यू लेती। तो बहुत ही सिंपल चैप्टर है। तो अगला जो पोएम है ये हम देखेंगे और अगला चैप्टर भी देखेंगे। Make sure to like, share and subscribe my channel. Thank you for watching.